धन की कामना आज हर कोई करता है, यहाँ तक कि जिनके पास भरपूर धन है वो भी और ज़्यादा धन पाने के लिए हर कोशिश करते हैं, और फिर करे भी क्यों ना। आज के समय में महंगाई अपने पैर चारों ओर कुछ इस तरह पसार रही है कि आम आदमी को ना तो रहने के लिए जगह ही नहीं है। ऐसे में धन की कामना करते हुए यदि हम कुछ उपाय करें तो उससे हमारे ग्रहों के अनुसार धन प्राप्ति के आसार भी बनते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें आजमा कर आप जल्द ही धनवान बन सकते हैं। इस उपाय को गुरुवार को ही सुबह शाम करें और फिर इसके फायदे देखें। गुरुवार के दिन सूर्योदय से पहले उठकर स्नान करें और घी का दीपक जलाकर भगवान विष्णु की पूजा करें। इसके बाद विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें। शाम के समय केले के वृक्ष के नीचे दीपक जलाकर लड्डू या बेसन की मिठाई अर्पित करें और लोगों में बांट दें। गुरुवार को अपने इष्ट की आराधना करें और भगवान की पूजा के बाद केसर का तिलक लगाएं। अगर केसर उपलब्ध नहीं हो तब हल्दी का तिलक भी लगा सकते हैं। हिंदू शास्त्र के अनुसार गुरु का सीधा प्रभाव धन पर होता है। अगर कोई गुरुवार के दिन आपसे धन मांगने आता है तो लेन देन से बचें। गुरुवार को धन देने से आपका गुरु कमजोर हो जाता है, इससे आर्थिक परेशानी बढ़ती है। इसलिए खास तौर पर इस बात का ध्यान रखें कि इस दिन आपसे ऐसी कोई गलती न हो जाए। माता-पिता को हमारे पहले गुरु का दर्जा प्राप्त है। अपनी आर्थिक स्थिति को मजबूत बनाए रखने के लिए गुरुवार के दिन माता-पिता एवं गुरु का आशीर्वाद जरूर लें। इनका आशीर्वाद गुरु ग्रह का आशीर्वाद माना जाता है। इनकी प्रसन्नता के लिए पीले रंग के वस्त्र उपहार स्वरूप दें। इससे होने वाला फायदा आपको मालामाल कर देगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.